शालोम मसीह में आप सबों की सलामती हो। हम जितने भी bible को पढ़ने, सुनने, समझने वाले हैं, मसीह में जरूर जानते होंगे कि मसीह ने 40 दिन और 40 रात के रोज़े रखे और 40 उनको कोड़े लगाए गए। ये जो 40 नंबर है, इसका एक खास मकसद है, खास इसके पीछे वजह है। ये ऐसे रैंडमली नहीं ऐड हुआ कि यीशु मसीह ने 40 दिन और रात के रोजे रखे और 40 तय हो गया और यीशु मसीह को 40 कोड़े लगाए इसलिए 40 हुआ। नहीं, इसके पीछे वजह है। तो नंबर 40 का Shariat के मुताबिक क्या मकसद है? Shariat के मुताबिक गलातियों 4 बाब उसकी 4 आयत, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और Shariat यानी Shariat तो Musa की मार्फत दी गई, 10 हुक्म जो पत्थर की तख्तियों पर लिखे गए, ताकि Shariat के मुताहतों को मोल लेकर छुड़ा ले और हमको लपालक होने का दर्जा मिले। मत्ती 5 उसकी 17 आयत। यह ना समझो कि मैं तौरेत या नबियों की किताबों को मनसूख करने आया हूं, ये यीशु मसीह कहते हैं, मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूं, क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तक आसमान और जमीन टल ना जाएं, एक नुक्ता, एक नुक्ता या एक शोशा तौरेत यानी Musa की जो पहली 5 किताबें हैं, तोरा से हरगिज ना टलेगा जब तक सब कुछ पूरा ना हो जाए। अस्तिश्ना ड्यूटेरोनॉमी 25 बाब 25 चैप्टर, अगर लोगों में किसी तरह का झगड़ा हो और वो अदालत में आए ताकि काजी उनका इंसाफ करे तो वो सादिक को बेगुनाह ठहराएं और शरीर पर फतवा दें, और अगर वो शरीर पीटने के लायक निकले तो काजी उसे जमीन पर लिटवाकर अपनी आंखों के सामने उसकी शरारत के मुताबिक उसे गिन गिन कर कोड़े लगवाए। वो उसे 40 कोड़े लगाए, इससे ज्यादा ना मारे ता ना हो कि इससे ज्यादा कोड़े लगाने से तुम्हारा भाई तुमको हकीर मालूम देने लगे। पैदाइश सो आसमान और जमीन और उनके कुल लश्कर का बनाना खत्म हुआ और खुदा ने अपने काम को जिसे वो करता था सातवें दिन खत्म किया और अपने सारे काम से जिसे वो कर रहा था सातवें दिन फारिग हुआ। और खुदा ने सातवें दिन को बरकत दी और उसे मुकद्दस ठहराया, क्योंकि उसमें खुदा सारी कायनात से जिसे उसने पैदा किया और बनाया फारिग हुआ। मत्ती 11 बाब 28।
आयात, ए मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। इब्रानिया चार बाब उसकी दस आयात, क्योंकि जो उसके आराम में दाखिल हुआ उसने भी खुदा की तरह अपने कामों को पूरा करके आराम किया। और हम जो ईमान लाए उस आराम में दाखिल होते हैं, जिस तरह उसने कहा कि मैंने अपने गज़ब में कसम खाई कि ये मेरे आराम में दाखिल ना होने पाएंगे जो ईमान नहीं लाए, यानी इज़राइलियों की बात हो रही है। वो बिनाए आलम के वक्त उसके काम हो चुके थे। चुनांचे उसने सातवें दिन की बाबत किसी मौका पर इस तरह कहा है कि खुदा ने अपने सारे कामों को पूरा करके सातवें दिन आराम किया। यशायाह 53 चैप्टर पांच आयात, हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बद किरदारी के बायस कुचला गया, हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। और दरिया के वार पार जिंदगी का दरख्त था, उसमें बारह किस्म के फल आते थे और हर महीने में फलता था और उस दरख्त के पत्तों से कौमों को शिफा होती थी। मसीह यीशु पर तरस खाकर इमोशनली, इंसानी नीयत से, इंसानी अकल से खुद को बड़ा मत जताइए, उन पर तरस खाकर। असल में उन्होंने हम गुनाहगारों पर, शरीरों पर तरस खाया है। इस पर हैरत करने की जरूरत नहीं है, इस पर हैरान होने की जरूरत नहीं है कि उसको चालीस कोड़े लगाए गए। इसकी गवाही देना, मनादी करना जरूरी है कि उसके मार खाने से जितने भी कोड़े लगाए गए उससे शिफा की पैदाइश हुई, शिफा की रोशनी, शिफा का जलाल, शिफा का नूर चमका। ईमान वालों के लिए वो कोड़े नहीं, शिफा है। शारीरिक संसारिक अकल के लिए वो कोड़े हैं, लेकिन ईमान वालों के लिए और खुदा के लिए खुदा शिफा बांट रहे हैं। इसलिए कि जब खुदा की हिकमत के मुताबिक दुनिया ने अपनी हिकमत से खुदा को ना जाना, दुनिया की हिकमत क्या कहती है? कोड़े लगाए गए। खुदा की हिकमत क्या है? वो शिफा बांट रहे हैं। किनको? ईमान वालों को। तो खुदा को यह पसंद आया कि इस मनादी की बेवकूफी के वसीले से ईमान लाने वाले को निजात दे। वो शिफा है।
कहां का हाकिम, कहां का फकीह, कहां का इस जहां का बहस कर, क्या खुदा ने दुनिया की हिकमत को बेवकूफी नहीं ठहराया? चुनाची यहूदी निशान चाहते हैं और यूनानी हिकमत तलाश करते हैं। खुदावंद की अकल को किसने जाना कि उसको तालीम दे सके, मगर हम में मसीह की अकल है। खुदावंद की अकल को किसने जाना या कौन उसका सलाहकार हुआ? वाह खुदा की दौलत और हिकमत और इल्म क्या ही आमिक हैं, उसके फैसले किस कदर इदराक से पड़े और उसकी राहें क्या ही बेनिशान हैं। उसकी राहें बेनिशान हैं और यहूदी निशान चाहते हैं। दुनिया की नजर में, संसारिक नजर में वो कोड़े हैं, मार हैं, मगर, मगर खुदा की नजर में ईमान वालों के लिए हमेशा हमेशा के लिए अब्दी शिफा है। शिफा बांटी जा रही है। इसलिए वो दुनिया में आते वक्त कहता है कि तूने कुर्बानी और नजर को पसंद ना किया, बल्कि मेरे लिए एक बदन तैयार किया। और फिर यह कहता है कि देख मैं आया हूं ताकि तेरी मर्जी पूरी करूं। गर्ज वो पहले को मकूफ करता है ताकि पहले को हटाता है ताकि दूसरे को कायम करें। उसी मर्जी के सबब हम यीशु मसीह के जिस्म के एक ही बार कुर्बान होने के वसीले से पाक किए गए हैं। लेकिन ये शख्स हमेशा के लिए गुनाहों के वास्ते एक ही कुर्बानी गुजरान कर खुदा की दाहिनी तरफ जा बैठा। तो अब हम जानने वाले हैं चालीस कोड़ों के पीछे जो चालीस कोड़े लगाए गए उसके पीछे का सरकमस्टांस क्या है, कारण क्या है। ये चालीस नंबर के पीछे का कारण अकॉर्डिंग टू मोसेस लॉ ये मिलता है Musa की Shariat में, Musa की जो Shariat की जो पहली पांच किताबें उसमें खरूज, exodus, निर्गमन बारह चैप्टर, ट्वेल्व चैप्टर। फिर खुदावंद खुदा ने मुल्क मिस्र में Musa और हारून से कहा कि ये महीना तुम्हारे लिए महीनों का शुरू, साल का पहला महीना हो। ये महीना तुम्हारे लिए महीनों का शुरू और साल का पहला महीना हो। बस इज़राइलियों की सारी जमात से ये कह दो कि इसी महीने के दसवें दिन, इसी महीने के दसवें दिन यानी दस तारीख को हर शख्स अपने अब्बाई खानदान के मुताबिक घर पीछे एक बर्रा ले। और अगर किसी के घराने में बर्रे को खाने के लिए आदमी कम हो तो वो और उसका हमसाया जो उसके घर के बराबर रहता हो, दोनों मिलकर नफारी के शुमार के मुआफिक एक बर्रा ले रखे। तुम हर एक आदमी के खाने की मिकदार के मुताबिक बर्रे का हिसाब लगाना। तुम्हारा बर्रा बेऐब और यकसाला नर हो और ऐसा बच्चा या तो भेड़ों में से चुन कर लेना या बकरियों में से, और तुम उसे इस महीने की चौदहवीं तक रख छोड़ना, यानी चौदह दिन तक। और इज़राइलियों के कबीलों की सारी जमात शाम को उसे ज़बाह करे। ये यीशु मसीह की कुर्बानी की बात हो रही है। और थोड़ा सा खून लेकर जिन घरों में वो उसे खाएं, उनके दरवाजे के दोनों बाजुओं और ऊपर की चौखट पर लगा दें। दरवाजा हमारा दिल है, बदन खुदा का मकदिस है, खून यस्सु का है, लगा दिल पर हुआ है। और वो उसके गोश्त को उसी रात आग में भूनकर कड़वे साग पत के साथ खा लें। आग रूहुल कुद्स को दर्शाती है। उसे कच्चा या पानी में उबाल कर हरगिज ना खाना, बल्कि उसको सिर और पाएं और अंदरूनी अज़ा समेत आग पर, यानी रूहुल कुद्स, आग रूहुल कुद्स का निशान है, भून कर खाना। और उसमें से कुछ भी सुबह तक बाकी ना छोड़ना, और अगर कुछ उसमें से सुबह तक बाकी रह जाए तो उसे आग में जला देना। और तुम उसे इस तरह खाना, अपनी कमर बांधे और अपनी जूतियां पांव में पहने और अपनी लाठी हाथ में लिए हुए तुम उसे जल्दी जल्दी खाना, क्योंकि ये फसा खुदावंद की है। इसलिए कि मैं उस रात मुल्क मिस्र में से होकर गुजरूंगा और इंसान और हैवान के सब पलौठों को जो मुल्क मिस्र में हैं मारूंगा, और मिस्र के सारे देवताओं को भी सजा दूंगा। मैं खुदावंद हूं। और जिन घरों में तुम हो उन पर वो खून तुम्हारी तरफ से निशान ठहरेगा, और मैं उस खून को देखकर तुमको छोड़ता जाऊंगा। और जब मैं मिस्रियों को मारूंगा तो वबा तुम्हारे पास फटकने की भी नहीं कि तुमको हलाक करे, और वो दिन तुम्हारे लिए एक यादगार होगा और तुम उसको खुदावंद की ईद का दिन समझकर मानना। तुम उसे हमेशा की रस्म करके उस दिन को नस्ल दर नस्ल ईद का दिन मानना। सात दिन तक तुम बेखमीरी रोटी खाना और पहले ही दिन से खमीर अपने अपने घर से बाहर कर देना, इसलिए कि जो कोई पहले दिन से सातवें दिन तक खमीरी रोटी खाए वो शख्स इज़राइल में से काट डाला जाए। और पहले दिन तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो और सातवें दिन भी मुकद्दस मजमा हो। उन दोनों दिनों में कोई काम ना किया जाए सिवा उस खाने के जिसे हर एक आदमी खाए, फकत यही किया जाए। और तुम बेखमीरी रोटी की ये ईद मनाना, क्योंकि मैं उसी दिन तुम्हारे जत्थों को मुल्क मिस्र से निकालूंगा। इसलिए तुम उस दिन को हमेशा की रस्म करके नस्ल दर नस्ल मानना। पहले महीने की चौदहवीं तारीख की शाम से इक्कीसवीं, ट्वेंटी वन, पहले महीने की चौदहवीं तारीख की शाम से इक्कीसवीं तारीख की शाम तक तुम बेखमीरी रोटी खाना। सात दिन तक तुम्हारे घरों में कुछ भी खमीर ना हो, क्योंकि जो कोई किसी खमीरी चीज को खाए वो खवा मुसाफिर हो, खवा उसकी पैदाइश उसी मुल्क की हो, इज़राइल की जमात से काट डाला जाएगा। तुम कोई खमीरी चीज ना खाना, बल्कि अपनी सब बस्तियों में बेखमीरी रोटी खाना। और जब तुम्हारी औलाद तुमसे पूछे कि इस इबादत से तुम्हारा मकसद क्या है, तो तुम ये कहना कि ये खुदावंद की फसा की कुर्बानी है जो मिस्र में मिस्रियों को मारते वक्त बनी इज़राइल के घरों को छोड़ गया और यूं हमारे घरों को बचा लिया। तब लोगों ने सिर झुकाकर सजदा किया। यह वो रात है जिसे खुदावंद की खातिर मानना बहुत मुनासिब है, क्योंकि इसमें वो उनको मुल्क मिस्र से निकाल आया। खुदावंद की ये वो ही रात है जिसे लाजिम है कि सब बनी इज़राइल नस्ल दर नस्ल खूब माने। साल का पहला महीना। बनी इसराइल के मुल्क मिस्र से निकालने के दूसरे बरस के पहले महीने में खुदावंद ने दस्ते सीना में Musa से कहा कि बनी इज़राइल ईद फसा उसके मुअय्यना वक्त पर मनाएं।
इसी महीने की चौदहवीं तारीख की शाम को तुम वक्ते मुआइया पर यह ईद मनाना और जितने उसके ऐन और रसूम हैं उन सबों के मुताबिक उसे मनाना। सो Musa ने बनी इज़राइल को हुक्म दिया कि ईद फसा करें और उन्होंने पहले महीने की चौदहवीं तारीख की शाम को दस्ते सीना में ईद फसा की और बनी इज़राइल ने सब पर जो खुदावंद ने Musa को हुक्म दिया था अमल किया। तो खरूज निर्गमन exodus 23 चैप्टर 12 वर्स, छह दिन तक अपना कामकाज करना और सातवें दिन आराम करना ताकि तेरे बैल और गधे को आराम मिले। और बैल शब्द को याद रखना। और तेरी लौंडी का बेटा और परदेसी ताजा दम हो जाएं और सब बातों में जो मैंने तुझसे कही हैं होशियार रहना और दूसरे माबूदों का नाम तक ना लेना, बल्कि वो तेरे मुंह से सुनाई भी ना दे। तू साल भर में तीन बार मेरे लिए ईद मनाना, साल भर में तीन बार। ईद फितर को मानना, उसमें मेरे हुक्म के मुताबिक अबीब महीने के मुकर्ररा वक्त पर सात दिन तक बेखमीरी रोटियां खाना, क्योंकि उसी महीने में तू मिस्र से निकाला था और कोई मेरे आगे खाली हाथ ना आए। और जब तेरे खेत में जिसे तूने मेहनत से बोया पहला फल आए तो फसल काटने की ईद मानना। और साल के आखिर में जब तू अपनी मेहनत का फल खेत से जमा करे तो जमा करने की ईद मानना। और साल में तीनों मर्तबा तुम्हारे यहां के सब मर्द खुदावंद खुदा के आगे हाजिर हुआ करें। पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को पाक कर लो ताकि ताज़ा गुंदा हुआ आटा बन जाओ, चुनाची तुम बेखमीर हो, क्योंकि हमारा भी फसा यानी मसीह कुर्बान हुआ। जब वक्त हो गया तो वो खाना खाने बैठा और रसूल उसके साथ बैठे। उसने उनसे कहा, मुझे बड़ी आरज़ू थी कि दुख सहने से पहले ये फसा तुम्हारे साथ खाऊं। दुख सहने से पहले ये फसा तुम्हारे साथ खाऊं, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि उसे कभी ना खाऊंगा जब तक वो खुदा के बादशाहत में पूरा ना हो। ईद फसा से पहले जब यीशु ने जान लिया कि मेरा वो वक्त आ पहुंचा कि दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाऊं, तो अपने उन लोगों से जो दुनिया में थे जैसी मोहब्बत रखता था आखिर तक मोहब्बत रखता रहा। इन बातों के बाद अरामतिया के रहने वाले यूसुफ ने, जो यीशु का शागिर्द था लेकिन यहूदियों के डर से खुफिया तौर पर पिलातुस से इजाजत चाही कि यीशु की लाश ले जाए, पिलातुस ने इजाजत दी। पस वो आकर उसकी लाश ले गया और निकोदेमुस भी आया जो पहले यीशु के पास रात को गया था, और पचास सेर के करीब मुर्र और ऊद मिला हुआ लाया। पस उन्होंने यीशु की लाश लेकर उसे सूती कपड़े में खुशबूदार चीजों के साथ कफनाया, जिस तरह की यहूदियों में दफन करने का दस्तूर है, और जिस जगह उसे सलीब दी गई वहां एक बाग था, और उस बाग में एक नई कब्र थी जिसमें कभी कोई ना रखा गया था। बस उन्होंने यहूदियों की तैयारी के दिन के बाइस यीशु को वहीं रख दिया, क्योंकि ये कब्र नजदीक थी। खरूज यानी exodus nineteen, उन्नीस, निर्गमन उन्नीस। जब तीसरा दिन आया तो सुबह होते ही बादल गरजने और बिजली चमकने लगी और पहाड़ पर काली घटा छा गई और कारना की आवाज बहुत बुलंद हुई और सब लोग डेरों में कांप गए। और Musa लोगों को खैमागाह से बाहर लाया कि खुदा से मिलाए, और वो पहाड़ से नीचे आ खड़े हुए और कोहे सीना पर ऊपर से नीचे तक धुएं से भर गया। कोहे सीना ऊपर से नीचे तक धुएं से भर गया, क्योंकि खुदावंद शोले में होकर उस पर उतरा और धुआं तनूर के धुएं की तरह ऊपर को उठ रहा था और वो सारा पहाड़ जोर से हिल रहा था। और जब कारना की आवाज निहायत ही बुलंद होती गई तो Musa बोलने लगा और खुदा ने आवाज के जरिए से उसे जवाब दिया। और खुदावंद कोहे सीना की चोटी पर उतरा और खुदावंद ने पहाड़ की चोटी पर Musa को बुलाया। सो Musa ऊपर चढ़ गया और खुदावंद ने Musa से कहा कि नीचे उतरकर लोगों को तगीदन समझा दे तो ऐसा ना हो कि वो देखने के लिए हदों को तोड़कर खुदावंद के पास आ जाएं और उनमें से बहुतेरे हलाक हो जाएं। और काहिन भी जो खुदावंद के नज़दीक आया करते हैं अपने ताईं पाक करें, कहीं ऐसा ना हो कि खुदावंद उन पर टूट पड़े। तब Musa ने खुदावंद से कहा कि लोग कोहे सीना पर नहीं चढ़ सकते, क्योंकि तूने तो हमको तगीदन कहा है कि पहाड़ के चौगिर्द हदबंदी करके उसे पाक रखो। खुदावंद ने उसे कहा, नीचे उतर जा और हारून को अपने साथ लेकर ऊपर आ, पर काहिन और अवाम हदें तोड़कर खुदावंद के पास ऊपर ना आए, तना हो कि वो उन पर टूट पड़े। चुनाची Musa नीचे उतरकर लोगों के पास गया और ये बातें उनको बताईं। प्रेरितों के काम दो बाब चैप्टर टू। जब पेंतिकुस्त का दिन आया तो वह सब एक जगह इकट्ठे थे। एकाएक आकाश से बड़ी आंधी की सी सनसनाहट का शब्द हुआ और उससे सारा घर जहां वे बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग की सी जीभें फटती हुई दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी। वह सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की समर्थ दी वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे। और यीशु मसीह के बदन के तौर पर कुर्बान होने से लेकर ईद पेंतिकुस्त का जो दिन है वो पचासवां दिन बनता है, जिसके एक हफ्ते के मुताबिक, एक हफ्ते के मुताबिक छह दिन काम के हैं और सातवां दिन आराम का है। तो अगर हम सात दिन को सात हफ्तों के साथ गुना करें यानी मल्टीप्लाई करें तो seven multiply seven forty nine days बनते हैं। तो यानी कि फिफ्टी जो ईद पेंतिकुस्त का दिन बनता है वो पचासवां दिन बनता है। यानी पचासवां दिन यूनानी शब्द है पेंतिकुस्त। सातवें हफ्ते में सात दिन आराम के होते हैं, छह दिन काम का, सातवां आराम का। तो सात हफ्ते में पचास दिन में सात दिन आराम के माइनस करें तो एक हफ्ते के जो छह दिन काम के बचते हैं, छह दिन काम काज के दिनों को अगर सात हफ्तों के साथ गुना करें तो, मल्टीप्लाई करें तो फोर्टी टू दिन मुशक्कत के बनते हैं, बयालीस दिन काम के बनते हैं, यानी चालीस से ऊपर।
सब्बत के अगले दिन से जिस दिन तुम हिलाने की भेंट ना पुला लाए हो, पूरे सात सप्ताह गिनना। लय व्यवस्था तेईस बाब पंद्रह आयात। लय व्यवस्था अध्याय तेईस में प्रभु हमें बताते हैं कि पर्व के दिन कब होना चाहिए। पर्व के दिनों का महत्व हमारे लिए ध्यान देने योग्य है। पहले महीने के चौदहवें दिन शाम को, पहले महीने के चौदहवें दिन शाम को प्रभु का फसा होता है। आज अबीब के महीने में तुम जा रहे हो। दूसरे शब्दों में पर्व चौदह अबीब के दिन, अबीब महीने का नाम है। अबीब के दिन दिन की शुरुआत में शुरू होगा। उत्पत्ति अध्याय एक में दिन शाम को शुरू होता है और शाम हुई और सुबह हुई, पहला दिन हुआ। इसलिए शाम इजरायलियों के लिए दिन की शुरुआत थी। फसह की तारीख यीशु की मृत्यु के साथ मेल खाती है, जो चौदह अबीब निशान को सर झुकाकर जान दे दी। अगला पर्व अगले दिन होता है। सलीब पर खुदावंद ने कहा कुला, यानी पूरा हुआ, और सर झुकाकर जान दे दी, यानी अबीब, चौदह अबीब, अबीब महीना है, उसकी चौदह तारीख को। अगला पर्व अगले दिन होता है। उस पंद्रहवें दिन महीने में प्रभु का अखमीरी रोटी का पर्व शुरू होता है। लय व्यवस्था तेईस बाब उसकी शयात पंद्रहवां अबीब। वह दिन का विशेष सबत था, चाहे वह सप्ताह का कोई भी दिन हो, जहां कोई भी दासता पूर्व कार्य नहीं किया जाता था। बाद में जब इज़राइल अपने देश में एक राष्ट्र था तो कभी-कभी एक विशेष सब्बत में दिन के सब्बत के साथ मेल खाता था, और जब दो सब्बत एक साथ होते थे तो उस दिन को बड़ा दिन कहा जाता था। यूहन्ना अपने सुसमाचार में इस घटना का वर्णन करता है। यूहन्ना उन्नीस बाब उसकी इकतीस आयत में, पर चूंकि तैयारी का दिन था, यहूदियों ने पिलातुस से दरख्वास्त की कि उनकी टांगें तोड़ दी जाएं और लाशें उतार ली जाएं ताकि सब्बत के दिन सलीब पर ना रहें, क्योंकि वो सब्बत एक खास दिन था।
अखमीरी रोटी का पर्व पंद्रहवें अबीब निशान को यस्सु के कब्र में आराम करने के साथ मेल खाता है। अगले दिन सोलहवें अबीब को फसल का पहला पुला पुजारी द्वारा प्रभु के सामने लहराया जाना था। यह विशेष सब्बत के बाद का दिन था और इसे पहला फल कहा जाता था। तुम अपनी फसल की पहली उपज का एक पुला याजक के पास ले आओ और वह पुला यहोवा के सामने हिलाए ताकि वह तुम्हारे लिए स्वीकार किया जाए। याजक को इसे सब्बत के दूसरे दिन हिलाना चाहिए। सोलहवें अबीब निशान के दिन यस्सु मरे हुओं में से जी उठे थे। यस्सु हम सबका पहला फल था, क्योंकि जैसा कि बाइबल सिखाती है कि एक दिन हम सब मरे हुए से जी उठेंगे, लेकिन फिल वाकई मसीह मुर्दों में से जी उठा है और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ। क्योंकि जब आदमी के सबब से मौत आई तो आदमी ही के सबब से मुर्दों की क्यामत भी आई। और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे, लेकिन हर एक अपनी अपनी बारी से पहला फल मसीह, फिर मसीह के आने पर उसके लोग। लय व्यवस्था तेईस यह भी बताता है कि सोलहवें अबीब निशान से पचास दिन गिने जाने चाहिए। जब एक और लहराने वाली भेंट चढ़ाई जानी है वह दिन भी एक विशेष सब्बत होगा। सब्बत के अगले दिन से जिस दिन तुम हिलाने की भेंट का पुला लाए हो पूरे सात सप्ताह गिनना। उनचास यानी फोर्टी नाइन दिनों में सात सप्ताह होते हैं। फोर्टी नाइन दिनों में सात सप्ताह होते हैं। पचासवें दिन का अर्थ है सात सप्तों का पूरा होना। पचासवें दिन का अर्थ है सात सप्तों का पूरा होना, जिसे सप्तों का पर्व कहा जाता है, सप्तों का पर्व। वह पचासवें दिन हुआ। पचासवें दिन के लिए यूनानी शब्द यानी ईद पेंतिकुस्त का दिन, जिस दिन रूहुल कुद्स उतरा रसूलों पर, एक सौ बीस की जमात पर। पचासवें दिन के लिए यूनानी शब्द पेंतेकुस्त है। यीशु ने पुनरुत्थान के पचासवें दिन पवित्र आत्मा शिष्यों पर उतरी। इसलिए फसाह का भोजन अबीब निशान के चौदहवें दिन की शाम से शुरू हुआ। यह याद करते हुए कि शाम का अर्थ है कि दिन अभी शुरू हुआ था। शाम सूर्य अस्त से अगले दिन की शाम तक एक दिन गिना। यीशु ने चौदहवें अबीब निशान की शुरुआत में अपने शिष्यों के साथ फसाह का भोजन खाया। चौदहवें दिन यीशु की मृत्यु उसी दिन हुई। चौदहवें अबीब निशान के महीने में दोपहर के लगभग तीन बजे। इसलिए यीशु चौदह अबीब निशान की शुरुआत में अपने शिष्यों के साथ फसाह का भोजन करने में सक्षम थे। उसी दिन बाद वो सलीब दिए गए और सलीब पर उन्होंने कहा, पूरा हुआ, कुला, और सर झुकाकर जान दे दी। तो ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। और सवाल यह भी है कि यीशु मसीह की पीठ पर ही क्यों चालीस कोड़े लगाए? यह भी एक सोचने वाली बात है। पीठ पर ही क्यों? उसके पीछे भी यह कारण है। क्या किसान बोने के लिए हर रोज हल चलाया करता है? छह दिन काम काज करना, लेकिन सातवें दिन आराम करना। हल जोतने और फसल काटने के मौसम में भी आराम करना। तो जब किसान हल जोतता है और हल चलाता है बैल जोतने के बाद, तो उसके पीठ के पीछे मारता है, बैल के पीठ के पीछे मारता है ताकि वो जमीन को फल के योग्य बनाए, ताकि वो जमीन को अच्छी तरह से जोए और उसको फलदार बनाए। तो बैल जब जमीन जोतता है हल उठाकर, हल क्या है? हल सलीब है। तो बैल जब यहां पर जो जहां पर कोड़ों की तस्वीर है वहां पर निशान है बैल का, एलेफ का।
तो जब बैल जमीन जोतता है और हल चलाने वाला हल चलाता है, तो हल चलाने वाला बैल के पीठ के पीछे मारता है ताकि वो जमीन को फलदार बनाए जोतने के कारण। क्योंकि Shariat जिसमें आइंदा की अच्छी चीजों का अक्स है और उन चीजों की असली सूरत नहीं, उन एक ही तरह की कुर्बानियों से जो हर साल बिल नागा गुजरानी जाती हैं, पस आने वालों को हरगिज कामिल नहीं कर सकती, वरना उनका गुजराना क्यों मौकूफ ना हो जाता। इसलिए कि जब इबादत करने वाले एक बार पाक हो जाते तो फिर उनका दिल उन्हें गुनाहगार ना ठहराता, बल्कि वो कुर्बानियां साल ब साल गुनाहों को याद दिलाती हैं, क्योंकि मुमकिन नहीं बैलों, मुमकिन नहीं बैलों और बकरों का खून गुनाहों को दूर करे। उसके मार खाने से हमने शिफा पाई। इसलिए वो दुनिया में आते वक्त कहता है कि तूने कुर्बानी और नजर को पसंद ना किया, बल्कि मेरे लिए एक बदन तैयार किया। यीशु ने उनसे कहा, मेरा खाना यह है कि अपने भेजने वाले की मर्जी के मुवाफिक अमल करूं और उसका काम पूरा करूं। फिर वह सब्बत के दिन किसी इबादत खाने में तालीम देता था, और देखो एक औरत थी जिसको 18 बरस से किसी बदरूह के बाइस कमजोरी थी, वो कुबड़ी हो गई थी और किसी तरह सीधी ना हो सकती थी। यीशु ने उसे देखकर पास बुलाया और उससे कहा, ऐ औरत, तू अपनी कमजोरी से छूट गई। और उसने उस पर हाथ रखे, उसी दम वो सीधी हो गई और खुदा की बड़ाई करने लगी। इबादत खाने का सरदार इसलिए कि यीशु ने सब्बत के दिन शिफा बख्शी, आराम के दिन शिफा बख्शी, खफा होकर लोगों से कहने लगा, छह दिन हैं जिनमें काम करना चाहिए, बस उन्हीं में आकर शिफा पाओ, ना कि सब्बत के दिन। खुदावंद ने उसके जवाब में कहा कि ऐ रियाकारो, क्या हर एक तुम में से सब्बत के दिन अपने बैल या गधे को, बैल या गधे को थान से खोलकर पानी पिलाने नहीं ले जाता? बस क्या वाजिब ना था कि ये जो इब्राहिम की बेटी है, जिसको शैतान ने 18 बरस से बांध रखा था, सब्बत के दिन इस बंद से छुड़ाई जाती? बस इब्ने आदम सब्बत का भी मालिक है, आराम के दिन का मालिक है। लेकिन यीशु ने उनसे कहा कि मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूं। इसलिए यहूदी यीशु को सताने लगे क्योंकि वो ऐसे काम सब्बत के दिन करता था। सब्बत के दिन किन के लिए करना करता था वो? जो उस पर ईमान लाए। कहने का मतलब है जो मसीह पर ईमान लाते हैं वो खुद तो आराम में दाखिल होते हैं, लेकिन मसीह उनके लिए जो अब तक जिंदा है काम करता है। इस सबब से यहूदी और भी ज्यादा उसके कत्ल करने की कोशिश करने लगे कि वो ना फकत सब्बत का हुक्म तोड़ता बल्कि खुदा को खास अपना बाप कहकर अपने आप को खुदा के बराबर बनाता था। मेरा यकीन करो कि मैं बाप में हूं और बाप मुझ में, नहीं तो मेरे कामों ही के सबब मेरा यकीन करो। ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। और हम जो ईमान लाए, हम जो ईमान लाए और ईमान लाने वालों के लिए वो सब्बत के दिन काम करता है। और हम जो ईमान लाए उस आराम में दाखिल होते हैं, जिस तरह उसने कहा कि मैंने अपने गज़ब में कसम खाई कि ये मेरे आराम में दाखिल ना होने पाएंगे, यानी यहूदी इजरायली जो ईमान नहीं लाए, क्योंकि Shariat वालों के ईमान से कुछ वास्ता नहीं, वो बिना आलम के वक्त उसके काम हो चुके थे। तो मसीह यीशु में आप सबों की सलामती हो।